Hello friends and dear students, today we are going to attend a seminar for motivational speech. देखो, motivational speech की अगर हम बात करें तो जैसे क्लास ख़त्म होने के बाद सर ने कहा, यशवर्धन जी ने, कि कोई motivation हो तो देखो, motivation ऐसा कुछ बना हुआ तो है नहीं कि भाई कोई स्पीच तैयार है आपके लिए स्पेशल, बट जैसे मैं मेरे अनुभव पे जो सीखता हूँ वो आपको मैं बता देता हूँ। तो कुछ टाइम, दो या तीन चार दिन पहले मैं एक स्टोरी यहाँ पे सुना रहा था, तो मैंने उसको पेंडिंग कर दिया था, छोड़ दिया था बीच में। अभी बच्चों ने वापस कहा है कि सर वो स्टोरी अपनी पूरी कर दें, तो क्यों ना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे ही पूरी कर दें। स्टोरी कुछ इस प्रकार से थी और उसका मोरल आप ज़रूर जानें ताकि आपको उस चीज़ से कुछ सीखने के लिए मिले, आपको वो प्रेरणा मिले। स्टोरी कुछ इस प्रकार से थी कि एक घुड़सवार था और वो अपने गांव से निकला था। उसको एटलीस्ट गांव चेंज करना था, उसको गांव चेंज करना था। तो वो गया, घुड़सवारी करता हुआ करता हुआ गया और वो किसी गांव के बाहर जाके खड़ा हो गया। दूर दराज कोई गांव था, वहां चला गया, वहां जाके खड़ा। तो वहां जाके खड़े होने के बाद वहां गांव के बाहर एक ओल्ड व्यक्ति बैठा था, एक वृद्ध व्यक्ति बैठा था। तो ऑब्वियसली है, अगर हम किसी से कोई चीज जानने की कोशिश करते हैं तो अनुभवी आदमी से जानने की ज्यादा कोशिश करते हैं कि भाई उस बंदे से ज्यादा पूछा जाए जिसके पास अनुभव ज्यादा है। तो उसने सोचा यार ये जो वृद्ध व्यक्ति है उससे अच्छा तो कौन बता सकता है। तो उसने पहले उसको नमस्कार वगैरह किया और बड़े ही उत्सुकता के साथ उससे पूछा कि बाबा मैं ये गांव छोड़ के आया हूँ और मैं इस गांव में आश्रय लेना चाहता हूँ, तो क्या मैं यहाँ पर रह सकता हूँ क्या? तो उस ओल्ड व्यक्ति का एक प्रश्न था उसके लिए, बोले तू जहाँ से आया वो गांव कैसा है? उसने कहा वो गांव बहुत बेकार है, बहुत निर्दयी लोग हैं, एक दूसरे को कुछ नहीं समझते, गाली गलौज करते हैं, मार काट भी कर लेते हैं, और मैं सुकून भर रहा हूं, मैं इतनी दूर निकल के आ गया। तो उसने क्या कहा, बेटा मेरा सत्तर साल का अनुभव है, ये गांव तेरे को उससे भी बुरा मिलेगा, उससे भी निर्दयी लोग हैं, काट ही देते हैं दूसरों को, तू तो लड़ाई की बात कर रहा है, ये मेरा सत्तर साल का अनुभव है, गलत नहीं कह रहा मैं।
कि अच्छा होगा कि आप यहाँ से जाके किसी दूसरी जगह पे आश्रय लें। अब ये कहानी को बनाने का कुछ तरीका है, एक तरीके से देख ले तो ये कुछ काल्पनिक चीजें भी डाल रखी हैं इस कहानी के अंदर मटेरियल के रूप में, कि काफी टाइम बाद में एक घुड़सवार और आता है उसी बाबा के पास, तो वो आके उसको पूछता है, सिचुएशन सेम थी कि वो उसको आके बोलता है कि मेरे को, मैं जिस गांव से आया हूँ उस गांव को चेंज करना है और मैं आपके गांव में आश्रय लेना चाहता हूँ, तो मैं क्या यहाँ पे आश्रय ले सकता हूँ? तो उसने कहा वो जहाँ से तू, वृद्ध व्यक्ति, उसी वृद्ध व्यक्ति का वही प्रश्न कि जहाँ से तू आया है ना वो गांव कैसा है तेरा? बोले वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, इतने अच्छे हैं कि अब तक मेरी आत्मा में उनके लिए ऐसे प्रेम उमड़ रहा है और मैं दुखी हूँ इस बात से कि मैं उनको छोड़ के आया हूँ, बाकी गांव बहुत अच्छा है। तो बेटा मेरा सत्तर साल का अनुभव है, इस गांव में तेरे को उससे भी अच्छे लोग मिले। मोस्ट वेलकम, आपका स्वागत है मेरे गांव के अंदर। मोरल क्या रहा भाई इस बात का? इस बात का मोरल क्या रहा? इस बात का निचोड़ क्या निकला? इस बात का निचोड़ तो ये निकलता है कि आप जैसा हो ना वैसा ही आपके लिए माहौल है। समझना बात को, आप जैसे हो वैसा ही आपके लिए माहौल है। आप अच्छे हो तो आपके चारों तरफ के लोग आपको अच्छे मिलेंगे, या अच्छे लोगों को आपके पास आना ही होगा अगर आप अच्छे हो। If you are good in your quality then everybody good. लेकिन अगर आप खुद से ही बुरे हो ना तो आप चाहो वहीं पे चले जाओ, अच्छे से अच्छे माहौल में चले जाओ, आपको बेकार लोग ही मिलेंगे, क्योंकि आपके बिहेवियर करने का तरीका वही है। तो कहानी से तो हमने एक बात सीखी, क्या? कि खुद का बर्ताव अच्छा होना चाहिए, खुद का बर्ताव अच्छा होना चाहिए, लोग तो अपने आप अच्छे हो जाएंगे। और खुद का बर्ताव बेकार है तो लोग तो आपके लिए बेकार है। पॉजिटिविटी अगर आपके पास है तो हर आदमी पॉजिटिविटी को शो करेगा। आपने कभी एहसास किया है या फिर आपने कभी ख्याल किया है कि आप नेगेटिविटी ज़्यादा रखते हो तो आपके चारों तरफ का जो माहौल है वो आपको नेगेटिव ज़्यादा मिलता है, और अगर आप पॉजिटिव हो अपने आप में तो आप सोच के देखो आपको चारों तरफ का माहौल पॉजिटिव मिलेगा।
नेगेटिव है अगर, जैसे मान लो किसी बंदे को नेगेटिव विचार ज़्यादा है तो किसी के पास जाके अपने दुखड़े सुनाता है कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है, तो दूसरे के पास भी नेगेटिव टीम बन गई वहाँ पे, वो आपसे पहले, अरे तेरे तो यही हुआ है, मेरे तो वो हो गया यार, मेरे तो यार सारा काम ही खराब हो गया सर। मतलब एक आप अपने नेगेटिविटी शो कर रहे हो, उसमें भी एटीट्यूड, वो भी, इसमें भी आपको ऊपर नहीं जाने देगा, आपके दुखों के अंदर भी आपको बंदा ऊपर नहीं जाने दे रहा। तो कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा है यार मेरे ख्याल से। पढ़ाई पे हम आएंगे, रुक जाओ अभी, मैं तो आपको ये बात बता रहा हूँ। आप पॉजिटिविटी में रहो, आप हमेशा स्माइलिंग फेस के साथ दूसरों के साथ मिलते हो, हमेशा बर्ताव करते हो, आपके अंतर्मन में कितने भी दुख हो, कैसे भी हो, लेकिन आप जैसे ही ना, जैसे दूसरे व्यक्ति ऐसे आपकी तारीफ करते हैं, यार बंदा अच्छा है, जैसे जब आता है तो ऐसे थोड़ा सा माहौल थोड़ा सा खुशनुमा हो जाता है, अरे एक वो है देख ऐसे मुंह लटका रहा है दूसरे दूर से ही, वो भाग जाते हैं, कन्नी काट लेते हैं, दूर चले जाते हैं। आप ये, ये, ये भी आप अगर एक बार है ना, ये प्रैक्टिकली करके देख लो, आप, आप किसी एक बंदे को अपने दुख सुनाओ, first day, second day, third day, और दुखों की कोई सीमा नहीं। संघर्ष को अगर आपने सही से नहीं पहचाना तो दुख ही दुख है, और संघर्ष को सही से पहचान लिया तो दुख नहीं है, पॉजिटिविटी है। लेकिन आप अपने संघर्ष को ही नहीं पहचान पा रहे हो तो बहुत ज्यादा दुख है। आप अरे इतने दुख है कि आप पिछले जन्म के दुख भी साथ में ले आओगे। मेरा तो मेरे नौकरी, मेरी नौकरी नहीं, पिछले जन्म में कुछ बेकार काम किया होगा, नौकरी नहीं लग रही, घर वाले नहीं कह देते क्या ऐसे? इतने दुख जोड़ के ला रहे हैं यार, खुद पे बंदे को बिलीव ही नहीं है, खुद का बिलीफ, बिलीफ सिस्टम है जो एकदम कमजोर है। एकदम खतरनाक बिलीफ सिस्टम होना चाहिए, एकदम खतरनाक वाला ऐसा बिलीफ सिस्टम जिसके आगे लोग ऐसे बोले कि हाँ गट्स है बंदे में, काम कर सकता है। एटीट्यूड नहीं होना चाहिए, प्राउड होना चाहिए, ईगोस्टिक नहीं होना चाहिए, क्योंकि ईगो आपका ज्यादा दिन नहीं चलने वाला। ईगो आप ज्यादा से ज्यादा किसी बंदे के पास पंद्रह मिनट तक दिखा सकते हो, देन आपको कुछ आना चाहिए, उसके बाद आपके पास ऐसा कुछ मैटर होना चाहिए जो उसको आप अट्रैक्ट कर सको। अब ये बातें मैं आपको बता रहा हूं, अब इस चीज को हम अपने ऊपर जोड़ते हैं, ठीक है। सबकी लाइफ स्ट्रगल वाली है, ऐसा कोई नहीं है। बच्चा जन्म लेता है वहां से स्ट्रगल स्टार्ट हो जाता है। और यू आर बायोलॉजी स्टूडेंट, आपको पता है कि स्पर्म को ओवम के पास जाने में भी स्ट्रगल करना पड़ता है।
तो स्ट्रगल तो गर्भ में ही स्टार्ट हो गया यार, बाहर आओगे तो स्ट्रगल ही मिलेगा आपको। अब आपको स्ट्रगल दिया है, उस स्ट्रगल को आपको सही से जीना नहीं आ रहा, उस स्ट्रगल को आपने बोझ समझ लिया। लेकिन परिपक्वता बच्चों आपके पास तभी आएगी जब आप स्ट्रगल को बोझ ना समझें। अपने स्ट्रगल को आप इस तरीके से देखें कि यार ये स्ट्रगल बोझ नहीं है, स्ट्रगल करना ज़रूरी है, अगर नहीं करेंगे तो कामयाबी नहीं है, स्ट्रगल नहीं करेंगे तो कामयाबी नहीं है। समझ में आ रही बात? चीज़ों में रुचि ढूंढें, लगन जगाएं। आप पढ़ रहे हो उस चीज़ में रुचि ढूंढें, लगन जगाएं। आपको इस वक्त मात्र और मात्र घर वालों की तरफ से एक ही काम दिया गया है जो आपका बहुत बड़ा उद्देश्य है, और वो है पढ़ने का। उसके लिए वो घर वाले आपके सारे जो रिसोर्सेज हैं वो कंप्लीट करके बैठे हैं, करते हैं बेचारे कैसे भी करके, रिसोर्सेज कंप्लीट करते हैं कैसे भी करके। अब बताओ आपको एक ही काम दे रखा है पढ़ने का, उसके अलावा आपके पास काम क्या है? कोई नहीं ना। मस्त पॉजिटिविटी में रहो, काम करो बढ़िया तरीके से और बढ़िया टारगेट। अच्छा, टारगेट जरूर डिसाइड होना चाहिए बंदे का, ये बहुत अच्छी बात है। अगर आपका गोल इसी टाइम पे डिसाइड नहीं है तो आप भटक जाओ। आपके मन में कई ख्याल आते होंगे, मैं पेंटर बन जाऊं, बढ़िया आर्टिस्ट बन जाऊं, मैं डॉक्टर भी बन जाऊंगा। सुबह उठ के आया तो किसी के बोले यार मैं तो वकील बनूंगा, शाम तक वापस प्लान चेंज हो जाता है। बनोगे क्या यार, पहले तो खुद की, खुद के अंदर ही झांक के देख लेना कितनी क्वालिटी है हमारे अंदर, ठीक है। तो ऑब्वियसली इलेवेंथ क्लास बैठी है, ट्वेल्थ क्लास रहती तो थोड़ा मोटिव मेरा कुछ अलग टाइप से रहता। Thank you so much.